हेलो there students, कैसे हैं आप सब लोग। मैं मोइन पठान एक बार फिर से आप सब लोगों के सामने, और आज आज हम लोग करने जाने वाले हैं क्या, आज हम लोग करने जाने वाले हैं बहुत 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 सारे current affairs, रोज की तरह इंपॉर्टेंट current affairs करेंगे, ठीक है, जो कि पेपर में आने आने वाले हैं और आने के बहुत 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 सारे चांसेस हैं। और आ, कल वाली जीके की वीडियो देखी, ठीक है, और आज वाली जीके की वीडियो देखी, ठीक है। तो हम लोगों ने फेस्टिवल्स ऑफ इंडिया तो कंप्लीट कर दिया, उसके साथ साथ आ, कल वाली current affairs देख लिया आप लोगों ने, इंपॉर्टेंट current affairs थे उसमें भी, आज वाले में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट current affairs है। खैर हम लोग क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक। स्टार्ट करने से पहले आप सबका स्वागत करता हूं मैं CUET Adda247 पर, जो कि आप लोगों के लिए लेकर आता है बहुत सारी न्यूज़, बहुत सारे current affairs, बहुत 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 सारा जीके, बहुत सारे एजुकेशनल रिलेटेड वीडियोस, बहुत सारे नोटिफिकेशंस, बहुत सारे अपडेट्स, बहुत सारे शॉर्ट्स, बहुत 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 सारा प्यार जो कि सिर्फ मैं लेकर आता हूँ आप लोगों के लिए, और आप सबका हेल्प करता है आपका एग्ज़ाम क्लियर करवाने में और आपके मार्क्स को रेज करवाने में। तो आइए करते हैं स्टार्ट। एक बार फिर से आपका CUET Adda247 पर बहुत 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 स्वागत है। देखते हैं हमारे पास क्या क्या चीज़ है। आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन किस बारे में है, तो आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन कुछ इस तरीके का है, देखो जरा क्या है। आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, when is the International Day of Sports for Development and Peace celebrated. तो International Day of Sports for Development and Peace कब सेलिब्रेट किया जाता है, इसके बारे में क्वेश्चन पूछ रहा है। विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस विकास और शांति के लिए कब मनाया जाता है? International Day of Sports for Development and Peace कब मनाया जाता है? तो क्या इसका आंसर है fifth April, six April, seventh April या एट्थ April? जल्दी जल्दी से बताइए फटक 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 से। अगर लग रहा है आप लोगों की सर इसका आंसर फिफ्थ April, तो आप लोग बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रॉन्ग है। और एट्थ April लग रहा है तो भी रॉन्ग हो, क्योंकि एट्थ April तो अभी आया नहीं है। और सेवेंथ April लग रहा है जो कि आज है, तो आप लोग एकदम हंड्रेड परसेंट रॉन्ग। आंसर है इसका क्या, सिक्स्थ April. तो हर साल सिक्स्थ April को मनाया जाता है International Day of Sports for Development and Peace, ठीक है। आइए इसके बारे में जल्दी जल्दी से इंफॉर्मेशन लेते हैं कि क्या है information International Day of Sport for Development and Peace के बारे में। क्या बोल रहा है ये, International Day of Sport for Development and Peace 2023 on April 6, तो हर साल April 6 को ही मनाया जाता है। On April 6 the International Day of Sport for Development and Peace is celebrated to acknowledge the significance of sports and physical activity in our personal lives. तो हमारे पर्सनल लाइफ्स में स्पोर्ट्स का और फिजिकल एक्टिविटीज का कितना इंपॉर्टेंट रोल है, स्पोर्ट्स का कितना इंपॉर्टेंट रोल है हमारे फिजिकल लाइफ में, हमारे लाइफ में, हमें चुस्त रखने में कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं, हमें बीमारियों से दूर रखने में स्पोर्ट्स कितना इंपॉर्टेंट है।
उसके बारे में बता रहा है ये, ठीक है। और मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि जहाँ पर भी इंटरनेशनल वर्ड आ जाए, वर्ल्ड आंसर आ जाए, मतलब वर्ल्ड डे या इंटरनेशनल डे ऐसा ऐसा लिखा जाए, तो इसका मतलब क्या, इसका मतलब है कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने असाइन किया है उसको, आगे ना। चलो दूसरी चीज क्या बोल रहा है, in 2023 the global theme for the international day of sport for development and peace is scoring for people and the planet, ठीक है। तो इस बार की थीम क्या है, तो इस बार की थीम है scoring for people and the planet 2023 की, इंपॉर्टेंट है। क्या, scoring for people and the planet, कि भाई अगर हम लोग रन्स बना रहे हैं किसके लिए बना रहे हैं, लोगों के लिए, हमारे प्लेनेट के लिए। क्यों, देखो स्पोर्ट्स एक ऐसी चीज़ है जिससे जो हमारी क्या है अर्थ है उसको कोई भी नुकसान नहीं होता, हमारे एनवायरनमेंट को कोई नुकसान नहीं होता स्पोर्ट्स से। क्रिकेट खेलने से ग्लोबल वार्मिंग होती है क्या, या क्रिकेट खेलने से या फुटबॉल खेलने से वो होता है ओजोन लेयर डिप्लीट होती है, होता है या हॉकी खेलने से एसिडिक रेन होता है क्या, कुछ नहीं होता, ठीक है। तो और प्लस क्या होता है, हमारी आ, जो फिजिकल हेल्थ है वो अच्छी हो जाती है, मेंटल हेल्थ अच्छी हो जाती है, है ना। और क्या हार्मोन्स वगैरह हमारे क्या हो जाते हैं, ठीक से चलने लग जाते हैं। ठीक से चलने का मतलब क्या, मतलब खुशी का एहसास होता है, ठीक है, सेटिस्फेक्शन का एहसास होता है, ठीक है, कंपटीशन बढ़ता है। तो इसी वजह से कह रहा है कि इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है हमारे लाइफ में। और इसी वजह से ये क्या बोल रहा है, scoring for people and the planet. अब ये स्कोर कौन बनाएगा, ये स्कोर सिर्फ और सिर्फ हम लोग नहीं बनाएंगे, ठीक है, मतलब स्कोर सिर्फ और सिर्फ इंटरनेशनल प्लेयर्स नहीं बनाएंगे, बल्कि हम लोग भी बनाएंगे, है ना। मतलब क्या, खेलने के लिए बोल रहा है कि भाई खेलो कूदो अच्छे से, ठीक है, irrespective of race, irrespective of gender, irrespective of caste, irrespective of religion, सबको बोला जा रहा है। फिर क्या बोला, the international day of sport for development and peace serves as a platform to highlight the role of sports in promoting sustainable development. और ये क्या बोल रहा है कि international day of sport for development and peace जो है ये एक प्लेटफॉर्म की तरह काम करता है। क्या हाईलाइट करने के लिए, ये हाईलाइट करने के लिए कि भाई स्पोर्ट्स के जरिए से हम लोग क्या करें, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्रमोट करें। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब डेवलपमेंट तो करना है लेकिन बिना हमारे अर्थ को, हमारे एटमॉस्फेयर को, हमारे एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाए। समझ में आ रहा नहीं आ रहा? इसको हाईलाइट करने के लिए सबसे बढ़िया प्लेटफॉर्म है। सोशल कोहेजन, सोशल कोहेजन मतलब क्या, सारे के सारे लोगों को इंक्लूड करके चलना है। एंड इंटरनेशनल कोऑपरेशन, ठीक है, और स्पोर्ट्स से इंटरनेशनल कोऑपरेशन वैसे ही हो जाता है, है ना। हम लोग देखते हैं जो प्लेयर्स वगैरह खेलते हैं, इंडिया पाकिस्तान में इतनी सारी लड़ाई है, लेकिन जब इंडिया पाकिस्तान का मैच होता है तो हम लोग देखते हैं स्पोर्ट्समैनशिप, कोऑपरेशन रहती है, ठीक है। आईपीएल चल रहा है आजकल, हाँ कि ना, और आईपीएल में हम लोग क्या देखते हैं, आईपीएल में हम लोग देखते हैं कि आईपीएल में अलग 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 कंट्रीज के लोग आते हैं, सारे मिलके क्या करते हैं, खेलते हैं सारे सारे के सारे मिलके। तो सारे के सारे वर्ल्ड में क्या आ रहा है, पूरे के पूरे वर्ल्ड के अलग अलग प्लेयर्स में कोऑपरेशन देखने को मिलता है। इसकी वजह से इनके गवर्नमेंट्स में कोऑपरेशन देखने को मिलता है। आई क्या बोल रहा है ये, प्रमोटिंग कंपटीशन, ठीक है, फिजिकली एक्टिव। अच्छा, इंटरनेशनल कॉपरेशन तो किया था, आगे क्या बोल रहा है, sports play a crucial role in our society by keeping us physically active, promoting competition and improving our overall fitness. तो ये क्या बोल रहा है कि स्पोर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्रूशियल रोल प्ले करता है हमारी सोसाइटी में, by keeping us physically active, हमें फिजिकली एक्टिव रखता है, कंपटीशन प्रमोट करता है और हमारी फिटनेस को क्या करता है, इंप्रूव करता है, ठीक है। आइए फटाफट से हिंदी में देखते हैं, हिंदी में क्या है, international day of sports for development and peace, ठीक है। ये देखो सारे के सारे स्पोर्ट्स दिखा रखा है, इधर मत देखो, इधर देखो, देखो इधर, क्या यार तुम लोगों को ना। विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस 2023 6 April को हमारे व्यक्तिगत जीवन में खेल और शारीरिक गतिविधि के महत्व को स्वीकार करने के लिए विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस IDSDP मनाया जाता है। विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस 2023 की वैश्विक theme scoring for people and the planet है। विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस सतत विकास, सामाजिक सामंजस्य और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देने में खेल की भूमिका को उजागर करने के लिए एक मंच के रूप में कार्य करता है। खेल हमें शारीरिक रूप से सक्रिय रखने, प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देने और हमारी समग्र फिटनेस में सुधार करके हमारे समाज में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने क्या अंगूठे और बोलो कि सर एकदम से हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, अब आगे करो और बेफिक्र रहो, पेपर में नंबर ले आएंगे और यूनिवर्सिटी में चले जाएंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, which of the following food items have recently got the GI tag, ठीक है। तो जीआई टैग क्या है? ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग। और ये जो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग है वो कैसे मिला, मतलब किसको मिला इंडिकेशन टैग? तो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग क्या होता है? ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग होता है जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास क्या है, ये टी शर्ट है या मेरे पास ये चश्मा है और मैंने एक ऐसा चश्मा बनाया है जो कि दुनिया में किसी के पास नहीं है। मतलब क्या, मतलब इस चश्मे से मैं बंदे के कपड़े के अंदर देख सकता हूँ कि क्या सीन है, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? और ये वाला चश्मा इतना खतरनाक चश्मा है कि इसको मैं जूम कर सकता हूँ, ठीक है, बताऊंगा नहीं, सच में कर सकता हूँ मैं इसको, ठीक है। और क्या, मैं इस चश्मे से टेलीस्कोप की तरह मून भी देख सकता हूँ, ठीक है, मतलब मैं इस चश्मे से सब कुछ कर सकता हूँ, ठीक है। मैं इस चश्मे से लेजर मार सकता हूँ, कैमरा टूट सकता है मेरे सामने वाला, समझ में आ रहा नहीं आ रहा? और इतनी पावरफुल चश्मा है कि मैं अगर इसमें से मारूँ लेजर तो तुम सबके फोन में से निकले, ठीक है, अब तुम्हारी आंखें फूट जाए सब, ठीक है। तो ये क्या है, मैंने एक पावरफुल चश्मा बनाया, तो इसका मैंने क्या कर दिया, ये मेरी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होगी, पूरी दुनिया में ऐसा किसी के पास नहीं है, ठीक है। तो ऐसी कोई चीज़ जो किसी एक पर्टिकुलर रीजन की यूनिक हो, किसी एक पर्टिकुलर पर्सन की यूनिक हो, उस चीज़ को मिलती है क्या, जीआई टैग मिलता है। जैसे फॉर एग्जांपल कोल्हापुर की चप्पल, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, ठीक है। और क्या, महाराष्ट्र के आम, अहमदनगर का कॉटन, आगे ना, और क्या, आसाम का गमछा, कश्मीर का पश्मीना धागा, ठीक है। ये सारे के सारे क्या है, ये सारे के सारे ऐसी चीज़ें जो सिर्फ वहीं पर मिलते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन देखो क्या है, क्वेश्चन बड़ा आसान है। क्वेश्चन है कि इनमें से किस आइटम को, किस खाने वाले आइटम को क्या मिला है, जीआई टैग मिला। निम्नलिखित में से किस खाद्य पदार्थ को हाल ही में जीआई टैग मिला है? ऑप्शन है बनारसी पान, रामनगर का भट्टा, भंटा मतलब ब्रिंजल, ब्रिंजल मतलब बैंगन, रामनगर का बैंगन जिसको बंटा बोला जा रहा है, भंटा, आदम चीनी राइस या बनारसी लंगड़ा मैंगो। जल्दी जल्दी से बताओ क्या आंसर क्या है। अगर आप लोगों को लग रहा है कि आंसर सर इसका बनारसी पान है तो बिल्कुल आंसर नहीं है बनारसी पान। अगर आप लोगों को लग रहा है कि सर आंसर बी है रामनगर का भंटा तो भी गलत है, आदम चीनी राइस ये भी गलत है, और बनारसी लंगड़ा मैंगो ये भी गलत है। तो आंसर क्या है इसका? इसका आंसर है चारों के चारों, ठीक है। ये चारों के चारों बनारस के, वाराणसी के आइटम्स है, और इन चारों के चारों वाराणसी के आइटम्स को मिला है क्या, GI tag, geographical indication, geographical indication tag, ठीक है। आओ जरा देखते, ये है बनारस वाला पान, है ना। देखो क्या बोल रहा है, Banarasi paan, three other Varanasi based goods received GI tag. Banarasi paan which was featured in Amitabh Bachchan famous song Khai Ke Paan Banaras वाला। तो ये वाला डॉन फिल्म का गाना सुना होगा आप लोगों ने, है ना। अमिताभ बच्चन का भी गाना ही है और शाहरुख खान का भी गाना है, है ना। कौन सा? और खई के पान बनारस वाला, खुली जाए बंद अक्कल का टाला, सुना है क्या? और फिर तो ऐसा करे कमाल, सीधी कर दे सबकी चाल, ओ छोरा, ऐसा कुछ है ना, ओ छोरा गंगा किनारे वाला, वो वाला गाना, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है कि अमिताभ बच्चन में ने, अमिताभ बच्चन की फिल्म में या शाहरुख खान की फिल्म में डॉन में जो खई के पान बनारस वाला में जो पान आया है, ठीक है, ये पान कहाँ का है? ये बनारस का पान है, है ना। और इसको अब मिल गया है क्या, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग मिल गया। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? आगे क्या हो रहा है, it has been awarded the GI tag along with three other Varanasi based products. और बोल रहा है कि इसको बाकी वाराणसी बेस्ड प्रोडक्ट्स के साथ और भी, इसके साथ साथ और तीन वाराणसी बेस्ड प्रोडक्ट्स है जिनको जीआई टैग मिला है। कौन सा कौन सा? बा, बनारसी लंगड़ा मैंगो, मतलब लंगड़ा आम जो कि वाराणसी का है, ये बनारस का है, है ना। रामनगर भंटा ब्रिंजल, ठीक है, जिसका ऑप्शन में नाम लिखा हुआ था, और आदम चीनी राइस। इन सबको इन सबको क्या मिला है? जीआई जीआई टैग मिल गया। जीआई टैग के क्वेश्चन जो है पेपर में आते हैं, इसलिए इसको हल्के में मत लेना, इसको याद कर लेना अच्छे से, ठीक है। आई क्या बोल रहा है, geographical indication tag is a form of intellectual property protection that is used to recognise products originating from a particular geographical area and which possesses qualities और reputation that are unique to that area. तो ये वही बोल रहा है कि जीआई टैग किसको मिलता है? जीआई टैग ऐसे किसी प्रोडक्ट को मिलता है अब बनारसी पान कहाँ मिलेगा? बनारस में मिलेगा। पूरे दुनिया में घूम लो कहीं मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। कहाँ मिलेगा? बनारस में मिलेगा, ठीक है। केसर कहाँ मिलेगा? तो केसर जो है कश्मीर में मिलेगा। पूरे इंडिया में घूम लो मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। समझ में आ रहा नहीं आ रहा? ऐसे ही इसी टाइप इसी तरीके से क्या अल्फोंसो मैंगो है ना, हापूस आम बोलते हैं जिसको अपन, कहाँ मिलेगा? महाराष्ट्र में मिलेगा। और कहीं ढूंढ लो नहीं मिलेगा कहीं। समझ में आ रहा नहीं आ रहा? ऐसे ही लंगड़ा आम वाराणसी में मिल रहा है। तो इन चार चीजों को जो एरिया स्पेसिफिक है इनको क्या मिल रहा है? इनको जीआई टैग मिला है, ठीक है। और ये क्या जीआई टैग इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की तरह है, तो ये मैंने समझा दिया था आप लोगों को। आगे क्या बोल रहा है? बनारसी पान originated during the Mughal era. तो ये बोला कि बनारसी पान का ओरिजिनेशन कहाँ से, कहाँ से स्टार्ट हुआ था ये? तो ये कह रहा है मुगल टाइम पीरियड से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है? Inclusion of this four products takes the total number of GI tagged products from Kashi Kashi to 22। तो ये क्या बोल रहा है कि वाराणसी, वाराणसी को काशी भी बोला जाता है, तो वाराणसी, वाराणसी या काशी जो है यहाँ के अब कितने प्रोडक्ट्स हो गए? अब यहाँ से 22 टोटल प्रोडक्ट्स हो गए। पहले 18 थे, अब ये चार प्रोडक्ट्स और जुड़ गए, तो अब टोटल 22 प्रोडक्ट्स हो, हो गए कहाँ के? काशी के। आइए इसके बारे में देखते हैं हिंदी में एक बार फटाफट से। ये देखो इधर, ये है लंगड़ा आम और ये है क्या? बनारसी पान, ठीक है। अलग अलग फ्लेवर्स में आता है वहां पर भी। बनारसी पान वाराणसी के तीन अन्य सामानों को मिला जीआई टैग। बनारसी पान जिसे अमिताभ बच्चन के प्रसिद्ध गीत खई के पान बनारस वाला में चित्रित किया गया था, इसको भौगोलिक संकेत जीआई टैग दिया गया है। इसे वाराणसी के तीन अन्य उत्पादों बनारसी लंगड़ा आम, रामनगर भंता बैंगन और आदमचीनी चावल के साथ जीआई टैग से सम्मानित किया गया है। भौगोलिक संकेत जीआई टैग बौद्धिक संपदा संरक्षण का एक रूप है जिसका उपयोग किसी विशेष भौगोलिक क्षेत्र से उत्पन्न होने वाले उत्पादों को पहचानने के लिए किया जाता है और जिसमें उस क्षेत्र के लिए विशिष्ट गुण या प्रतिष्ठा होती है। बनारसी पान की उत्पत्ति मुगल काल में हुई थी। इन चार उत्पादों का शामिल करने से काशी से जीआई टैग वाले उत्पादों की संख्या जो है वो 22 हो गई है। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया तो जल्दी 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और मुझे बोलो कि सर आ गया समझ में, कोई दिक्कत नहीं है, पेपर में आएगा तो कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर कुछ इस तरीके का है। Which of the following items have recently received the GI tag. एक और क्वेश्चन जीआई टैग के ऊपर, निम्नलिखित में से किस वस्तु को हाल ही में जीआई टैग प्राप्त हुआ है? तो अगर आप लोगों को लग रहा है कि सर आप बहुत अल्फोंसो मैंगो अल्फोंसो मैंगो कह रहे थे, ए आंसर होगा, तो बिल्कुल आंसर आप लोगों का क्या है, रॉन्ग है, ए आंसर नहीं है इसका। और अगर आप लोगों को लग रहा है कि सर आंसर इसका डी है तो भी रॉन्ग है, ठीक है, क्योंकि इसका आंसर बी भी नहीं है, सी भी नहीं है। तो सर इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है बी और सी दोनों, ठीक है। बी और सी दोनों क्यों? क्योंकि बसोली पेंटिंग्स, बसोली पेंटिंग जो कि जम्मू एंड कश्मीर की पेंटिंग्स है, और वुड कार्विंग जो कि लद्दाख का फेमस है, इन दोनों को मिला है, इन दोनों को मिला है क्या? जीआई टैग। इन दोनों को मिला है जीआई टैग। आज आइए इसके बारे में फटाफट से इंफॉर्मेशन लेते हैं और देखते हैं कि इसके बारे में क्या है। ये लद्दाख का आ, क्या है? ये है लद्दाख का वुड कार्विंग, ठीक है। तो ये शेर बनाया हुआ है, ठीक है, लकड़ी से बनाया हुआ है। देखो ये शेर का मुंह वगैरह है, इसके बाल वगैरह है, है ना, दुम वगैरह दिख रही है तुम्हें, और पीछे थोड़ा सा वो घास वगैरह बना रखा है, जो भी है, ठीक है। तो बहुत अच्छे तरीके से नक्काशी बना रखी है, तो इसी को मिला है क्या? जीआई टैग। देखो क्या बोल रहा है, Ladakh wood carving and Jammu and Kashmir Basohli painting got GI tag. The world famous Basohli paintings from the Kathua district of Jammu and Kashmir. तो ये बोल रहा है कि बसोली पेंटिंग्स कहाँ की है? तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज बसोली पेंटिंग्स है जम्मू एंड कश्मीर की, और जम्मू एंड कश्मीर में कहाँ की? कठुआ डिस्ट्रिक्ट की। कथुआ बोल दो या कठुआ बोल दो, एक ही बात है। Kathua district of Jammu and Kashmir and the Ladakh, और लद्दाख का क्या? And Ladakh wood carving of Ladakh have received the GI tag. और लद्दाख का वुड कार्विंग को जीआई टैग मिला, तो बसोली पेंटिंग्स को, और जो कि जम्मू एंड कश्मीर की, और लद्दाख, लद्दाख की वुड कार्विंग्स को मिला है GI tag. The process of GI tagging of these products was started by NABARD, ठीक है। तो नबार्ड, नबार्ड ने क्या करा था? स्टार्ट करा था। नबार्ड 2020 से गवर्नमेंट के पीछे पड़ा हुआ है कि इन दोनों चीजों को क्या दे दो, जीआई का टैग दे दो। With the support of the department of handicrafts and handloom in December 2020, ठीक है। तो किसके सपोर्ट से नबार्ड बार बार कह रहा था? तो नबार्ड जो है department of handicraft and handloom वालों का सपोर्ट ले रहा था और गवर्नमेंट के ऊपर दबाव बना रहा था कि भैया लद्दाख के वुड कार्विंग को और Basohli paintings of Jammu and Kashmir को क्या बना दो, इनको जीआई टैग दे दो, ठीक है। और अब 2023 में जाकर मिला है। Ladakh wood carving is world famous, ये बोला कि लद्दाख की वुड कार्विंग जो है वो क्या है, वर्ल्ड फेमस है, specially in the Buddhist countries, और बुद्धिस्ट कंट्रीज में बहुत ज्यादा वर्ल्ड फेमस है for religious, cultural and spiritual purposes. किस चीज के लिए? रिलीजियस चीजों, रिलीजियस पर्पजेस के लिए, कल्चरल पर्पजेस के लिए और स्पिरिचुअल, स्पिरिचुअल पर्पजेस के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, आगे देखो, हिंदी में देखो, हिंदी में देखो जल्दी जल्दी से क्या बोल रहा है। अच्छा, ये वाला बंदा जो है, इसको पिछले साल वुड कार्विंग करने के लिए, वुड कार्विंग क्योंकि जिंदगी भर करी है इसने और बहुत इसके प्रोडक्ट जो है दुनिया भर में बिके, इसी वजह से इस बंदे को, जिसका नाम है सेरिंग नमग्याल, सेरिंग नमग्याल, इसको पिछले साल पद्मश्री मिला था, ठीक है। तो मुझे लगा कि इस current affairs से ये कनेक्टेड है तो मैं ले आया, ठीक है। ये बंदा है सेरिंग नमग्याल, जो कि लद्दाख का रहने वाला, वुड कार्विंग करता है। देखो क्या बोल रहा है, लद्दाख की लकड़ी की नक्काशी और जम्मू कश्मीर की बसोली पेंटिंग को जीआई टैग मिला। जम्मू और कश्मीर के कठुआ जिले की विश्व प्रसिद्ध बसोहली पेंटिंग और लद्दाख की लकड़ी की नक्काशी को जीआई टैग मिला है। इन उत्पादों की जीआई टैगिंग की प्रक्रिया नबार्ड, नबार्ड का फुल फॉर्म आप लोग बताओगे मुझे, है ना, मैं थोड़ा जल्दी में हूँ वरना अभी मैं बता देता सारी की सारी चीजें। लेकिन मैं क्या बोल रहा हूँ कि जीआई टैगिंग की प्रक्रिया नाबार्ड द्वारा दिसंबर 2020 में हस्तशिल्प और हथकरघा विभाग के सहयोग से शुरू की गई थी। लद्दाख वुड कार्विंग धार्मिक, सांस्कृतिक और आध्यात्मिक उद्देश्यों के लिए विशेष रूप से बौद्ध देशों में विश्व प्रसिद्ध है। ठीक है, समझ में आ गया? समझ में आ गया तो जल्दी जल्दी से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं अपन फटाफट से, फटाफट से। Who again regained the position of Asia's richest person spot according to Forbes? तो एशिया का रिचेस्ट पर्सन कौन बन गया? तो आप सब लोगों के एक ही आंसर आएंगे, हिंदी में पढ़ लेते हैं एक बार फिर भी, तब तक आंसर दे लो, खुश हो लो तुम भी। फोर्ब्स के अनुसार किसने फिर से एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति का स्थान हासिल किया है? तो सबको पता है एक ही बंदा होगा, कौन? मुकेश अंबानी। तो मुकेश अंबानी फिर से क्या बन गया? एशिया का सबसे रिचेस्ट बंदा बन गया according to Forbes billionaires list. First rank पे कौन आया? फर्स्ट रैंक पे आया बर्नार्ड अर्नोल्ट, ठीक है, और सेकंड रैंक पे आया एलॉन मस्क, थर्ड रैंक पे आया जेफ बेजोस, इसका रैंक है नाइन्थ। गौतम अडानी खिसक के हो गया ट्वेंटी फोर्थ पे, ठीक है। आइए जल्दी जल्दी से देखते क्या सीन है इनका, देखा ही होगा है ना, रिलायंस का चेहरा है, ठीक है। देखो क्या हो रहा है, मुका, Mukesh Ambani, Mukesh Ambani regains Asia's richest person spot Forbes. According to Forbes billionaire 2023 list, Mukesh Ambani has regained his spot as Asia's richest person after rival Gautam Adani tumbled to number 24। अब ये क्या कह रहा है, गौतम अडानी जो है 24 नंबर पे गिर गया है ना, और क्योंकि 24 नंबर पे गिर गया इसी वजह से अब मुकेश अंबानी को मुकाबला देने वाला, टक्कर देने वाला कोई बंदा नहीं है, और ये नाइन्थ पोजीशन पे आया है किसमें, पूरे वर्ल्ड में, और एशिया का सबसे रिचेस्ट बंदा है। Ambani was ranked at number 9 on the world billionaire list with a net worth of US dollar 83.4 billion, और इसकी नेट वर्थ कितनी, 83.4 बिलियन है। पिछली वाली जब लिस्ट करी थी हम लोगों ने तब मैंने तुम्हें बताया था कि अंबानी की नेटवर्थ 80 बिलियन थी, है ना, अब इसकी बढ़ के 83.4 बिलियन हो गई है। पिछली बार टेंथ रैंक पे था, अब नाइन्थ रैंक पे। Bernard Arnault top the Forbes list with the net worth of US dollar 211 billion, ठीक है। तो फर्स्ट रैंक पे कौन है? बर्नार्ड अर्नोल्ट है। तो बर्नार्ड अर्नोल्ट कौन से कंट्री से है, इसकी कंपनी का नाम क्या है, ये आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। और ये इसने फोर्ब्स लिस्ट को टॉप करा है, फोर्ब्स बिलियनर्स लिस्ट को टॉप करा है, और 211 बिलियन इसके क्या है, नेटवर्थ है, 211 बिलियन डॉलर्स इसकी नेटवर्थ है। आगे क्या बोल रहा है, Elon Musk was place second, Elon Musk second पे आया था, जेफ बेजोस थर्ड पे आया, और लैरी एलिसन, लैरी एलिसन जो है ये फोर्थ पे आया। लैरी एलिसन क्या काम करता है, इसकी कंपनी का नाम क्या है, ये आप लोग बताएंगे मुझे कमेंट सेक्शन में। समझ में आ गया? समझ में आ गया? हिंदी में देख लेते हैं एक बार फटाफट फटाफट से क्या बता रहा है हिंदी में ये। देखो क्या बता रहा है, मुकेश अंबानी है ये।
फोर्ब्स बिलियनियर 2023 की सूची में मुकेश अंबानी ने प्रतिद्वंदी गौतम अडानी को पीछे छोड़ दिया है, है ना। आगे बढ़ लेता हूँ। अंबानी नंबर एक पर रहे, तिरासी दशमलव चार अरब अमेरिकी डॉलर की संपत्ति के साथ विश्व अरबपतियों की सूची में नौवें स्थान पर है। बर्नार्ड अर्नोल्ट 211 बिलियन अमेरिकी डॉलर के की संपत्ति के साथ फोर्ब्स की सूची में सबसे ऊपर है। एलोन मस्क एलोन मस्क को जेफ बेजोस और लैरी एलिसन के बाद दूसरे स्थान पर रखा गया है। ये उल्टा लिखा गया है इसमें। एलोन मस्क को सेकंड पोजीशन मिली है, जेफ बेजोस थर्ड और लैरी एलिसन जो है इसको फोर्थ पोजीशन मिली है। समझ में आया तो जल्दी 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में। चलो जल्दी से लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन फटाफट से। Which among the following states announced cool roof policy to reduce heat impact on buildings? तो कौन से स्टेट ने बोला है कूल रूफ्स बनाने के लिए? रूफ मतलब छतें, ठंडी छतें बनाने के लिए कौन से स्टेट ने बोला है? आ, क्योंकि गर्मी बढ़ रही है, है ना, मार्च खत्म हो गया, April में, जून जुलाई बहुत ज़्यादा गर्मी रहने वाली है और पूरे के पूरे स्टेट में गर्मी की वजह से लोग परेशान होते हैं, एसीज वगैरह बहुत ज़्यादा चल चलते हैं जिससे नुकसान होता है किसको, एनवायरनमेंट को। तो इसी वजह से ये पूछ रहा है कि कूल रूफ पॉलिसी लेकर आया है कोई एक स्टेट, तो इनमें से वो कौन सा स्टेट है? निम्नलिखित में से किस राज्य ने इमारतों पर गर्मी के प्रभाव को कम करने के लिए कूल रूफ नीति की घोषणा की है? क्या वो आंध्र प्रदेश है, तमिलनाडु है, कर्नाटका या महाराष्ट्र है? तो अगर आप लोग सोच रहे हो कि सर आंध्र प्रदेश है तो आप लोग गलत सोच रहे हो, तमिलनाडु तो गलत सोच रहे हो, कर्नाटका तो बहुत गलत सोच रहे हो और महाराष्ट्र तो भी गलत सोच रहे हो, क्योंकि इसका आंसर है तेलंगाना। क्या आंसर है इसका? तेलंगाना। ठीक है, मैंने गलती से सारे के सारे ऑप्शन गलत वाले डाल दिए। ठीक है, क्या आंसर है इसका? तेलंगाना। तो तेलंगाना ने कूल रूफ पॉलिसी स्टार्ट करी है। देखो कूल रूफ पॉलिसी क्या है, ये हमारा घर है, ठीक है, घर के ऊपर छत है, सबकी छत है, छत के ऊपर क्या कर देंगे, कुछ ऐसा मटेरियल लगा देंगे जिससे जिससे छत गर्म नहीं होगी, है ना। मतलब क्या, मतलब छत गर्म होगी तो गर्मी ज़्यादा लगती है, ठीक है, छत गर्म ना हो इस वजह से हम लोग क्या कर देंगे, सोल, सोलर पैनल्स वगैरह लगा देंगे जो कि एब्जॉर्ब कर लेगी किसको, सन आ, सन की हीट को और यूज़ यूज़ में डाल देगी, छत गर्म नहीं होगी लेकिन उससे, ठीक है। या फिर यहाँ पे क्या कर दें, शीट्स लगा दे, ऐसी शीट्स लगा दे जो लाइट को रिफ्लेक्ट कर दे, ठीक है। तो इससे क्या हो जाएगा, इससे लोग गर्मी से परेशान कम होंगे। दूसरी चीज़ एसीज वगैरह का इस्तेमाल कम होगा तो इकोनॉमिक इको फ्रेंडली होगा। समझ में आया नहीं है? यही बता रहा है और ये तेलंगाना ने करा है। देखो क्या बोल रहा है, Telangana announces cool roof policy to reduce heat impact on buildings. Telangana government has launched India's first cool roof policy 2023 to 28 in Telangana. तो ये पाँच साल चलने वाली पॉलिसी है 2023 से 28 तक, है ना। और 2023 से 28 तक जितने भी घर है, घर मतलब घरों को छोड़कर जितनी भी ऑफिसेज है, चाहे वो ऑफिसेज हो, चाहे वो कमर्शियल बिल्डिंग्स हो, चाहे वो एक रूम की बिल्डिंग हो, दस रूम की बिल्डिंग हो, सबको मैंडेटरी करा है कि ये पाँच साल के अंदर अंदर सबके घर जो है वो क्या होने चाहिए, कूल रूफ होने चाहिए। ठीक है, देखो क्या बोल रहा है, it was jointly launched by the states municipal administration and urban development department. तो स्टेट का जो अर्बन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट और जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन है, इन दोनों ने मिलकर ये इनिशिएटिव लिया है। The policy aims to drive state wide adoption of cool roofs by making it mandatory to install cool roofing materials such as solar reflective paints. तो ये क्या बोल रहा है, सबके लिए मैंडेटरी कर रखा है, सबके लिए मैंडेटरी, सिर्फ आम आदमी जो घर घरों में रहता है उसके अलावा जितने भी ऑफिसेज वगैरह वगैरह सब कुछ है, सब लोग क्या करेंगे, सब लोग कूल रूफिंग करेंगे। ठीक है, तो ये क्या बोल रहा है कि कैसे कूल रूफिंग करेंगे, कूल रूफ्स कैसे बनाएंगे, तो ये बोल रहा है कि by using material such as solar reflective paints, तो सोलर रिफ्लेक्टिव पेंट्स यूज कर लो, टाइल्स यूज कर लो, और sheets to make them heat resilient. ठीक है, तो सोलर टाइल्स यूज कर लो, सोलर रिफ्लेक्टिव पेंट्स यूज कर लो या सोलर शीट्स यूज कर लो to make them heat resilient, ताकि हीट को वो लोग एब्जॉर्ब करें और क्या करें, छत को छत को गर्म ना करें। And for reducing energy consumption, और एनर्जी कंजम्पशन इससे कम हो जाएगा, एसीज वगैरह कम, कम चलाएंगे लोग। It has been made mandatory for all government non residential and commercial building. तो सारी की सारी गवर्नमेंट, सारी की सारी नॉन रेसिडेंशियल और सारी की सारी कमर्शियल बिल्डिंग्स को बोल दिया है कि तुम्हारा साइज छोटा हो चाहे बड़ा हो, तुम लोगों को क्या करना है, ये सारी की सारी चीज़ें करनी है, कूल रूफ वाला सिस्टम अपनाना ही अपनाना है। ठीक है, हिंदी में देखिए एक बार फटाफट से, देखो क्या बोल रहा है। तेलंगाना सरकार, तेलंगाना में भारत की पहली कूल रूफ पॉलिसी 2023-28 लॉन्च की गई है। इसे राज्य के नगरपालिका प्रशासन और शहरी विकास विभाग द्वारा संयुक्त रूप से लॉन्च किया गया था। इस नीति का उद्देश्य ठंडे छतों को राज्य व्यापी अपनाने के लिए सौर परावर्तक पेंट, टाइल या शीट जैसे ठंडे छत सामग्री को स्थापित करना अनिवार्य बनकर उन्हें बनाकर उन्हें गर्मी लचीला बनाने और ऊर्जा खपत को कम करने के लिए प्रेरित करना है। इसे सभी सरकारी, गैर आवासीय और व्यावसायिक भवनों के आकार के बावजूद अनिवार्य कर दिया गया है। ठीक है, समझ में आ गया? समझ में आ गया तो जल्दी जल्दी से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, चलिए मेरी क्लास है जल्दी से दूसरी, इस वजह से मैं क्या कर रहा हूँ फटाफट से एंड कर रहा हूँ। लेकिन एक चीज़ सुन के जाइए कि प्रतिज्ञा बैच जो है वो सुन वो स्टार्ट होने वाला है। प्रतिज्ञा बैच मतलब स्टार्ट हो चुका है और इसकी आज चौथी क्लास थी। अभी तक अगर एनरोल नहीं किया है तो इसमें जल्दी जल्दी से एनरोल कर लो। और एनरोल करने के लिए हमें करना क्या है, हम लोगों को जो कोड यूज़ करना है वो है वाई सेवन फोर टू, लेकिन ऐसे लिखना है। ठीक है, अगर एनरोल करना है तो ये वाला कोड यूज़ करिए, इससे आप लोगों को मिलेगा इक्कीस परसेंट का बम्पर डिस्काउंट। ठीक है, चलिए खैर, तो आशा करता हूँ कि आज वाला लेक्चर जो है वो आप लोगों को बहुत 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 पसंद आया होगा। पसंद आया है तो इस सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों को दिखाइए, मुझे दिखाइए बहुत सारा प्यार। तब तक के लिए आपका अपना जीतू भैया मोइन सर आप सबसे कहता है जय हिंद।